असलाम अलेकुम फ्रेंड्स यह आपके सामने लैबटाप ओपन है इसमें हम how to take screenshot on laptop लैबटाप से हम screenshot लेना सिखेंगे तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने यह काम करना है जैसे के आपको स्क्रीन पे एक की नजर आ रही है shift plus windows logos plus s तो हम अपने keyboard से यह रही shift की की और यह windows logos है और यह s है इन तीन कीज़ को हम यहाँ पे प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देखें यहाँ shift windows logos और उसके बार s s को जब हम प्रेस करेंगे इस तरीके से उपर आपको यह नजर आएगा यह जो है यह freedom snip है और यह rectangular snip है और different snips है तो यह full screen snip इस पे आपने क्लिक करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं friends दबारा मैं आपको यह करके दिखाता हूँ यह keyboard पे आ जाते हैं shift windows और इसके साथ s और इसके बाद यहाँ पे हमने इसको करना है यह हमारे पास यहाँ पे फ्रेंड्स यह screenshot इसी की screenshot इमारे पास यह आ चुकी है इस पे हमने क्लिक करना है और यह हमारे पास यह open हो जाएगी यह जो है फ्रेंड्स अब इसी का एक screenshot हमारे पास आ चुका है जिस तरीके से आप इसको देख सकते हैं और अब हमने इसको यहाँ से save करना है यह उपर save का निशान है यह save और यह screenshot पी इन जी में करना है यह जे पी जी में करना है यह इसको कर लेता हूँ और यह desktop पे जाते हैं और इसको हम यहाँ पे save कर लेते हैं अब इसको हम open कर लेते हैं यह इसको मैं यहां आपको दوبारा बता डेता हूं यहां से यह हमने फिर्ट जो सेव हो जुका है इसको अगर यहांसे अपने डिलेट करना है तो इसको डिलेट कर सकते हैं इसी तरीके से आपने कहीं से भी स्क्रीन शार्ट जो है वो लेना है आप ले सकते हैं फास करें ये गोगल है ये होम पेज उपन है वही कीज जो मैंने आपको बताई थी शिफ्ट विंडोज लोगो और उसके बाद एस और यहां से इस option पे आ जेंगे ये दी ये पे यहां पे ये आ गया है इसको हमने यहां से एन नई विंडोज में ओपन कर लेना इसमें कुछ बी अगर आपने इडिट करना About करना दिए जो भी करना तो वो आप कर सकते हैं उसके बाद यहां पर आप सेव पर जाएं और इसको आप JPG में आपने सेव करना है या PNG में करना है यहां से आपने उसका फार्मेट चूस करना है डस्क ट्राप यह जिस लोकेशन पर आपने रखना है इसको सेव करना है और यह सेव हो चुका है अब हम इस पे डस्क्राप पे चले आते हैं यहां पे देख रहे हैं फ्रेंड्स यह हमारा जो है वो स्क्रीन शाट है यह सेव हो चुका है यह स्क्रीन शाट है इसमें आप चाहें तो किसी तरह की एडिटिंग कर सकते हैं यह देख रहे हैं इस तरीके से आपने किसी भी अगर सक्रीन का शॉर्ट लेना है तो आप इस तरीके से अपनी सक्रीन का शॉर्ट जो है वो ले सकते हैं तो अब मैं दूसरा तरीका आपको बताता हूँ दूसरा तरीका बहुत ही असान है उसके लिए आपने की बूर्ड पे एक की देखी होगी जिसका नाम है प्रिंट सक्रीन यह रही इमारी की आपने जस्ट इसकी को यहां से प्रेस करना है यह और यहां पे हम वर्ड में ही चले आते हैं फोटो शाप में चले जाएं और यहां से कंट्रोल प्लस वी से हम यह इसको पेस्ट करेंगे यह रहा कंट्रोल और यह रहा वी कंट्रोल वी से पेस्ट करते हैं यह देख लें आमने वर्ड पे इस स्क्रीन शाट को पेस्ट कर दिया तो इस तरीके से आप किसी भी स्क्रीन शाट को फार्ज करें आप इसी स्क्रीन का इसको मैं न्यू करता हूँ यहां से मैं इसको ऐसे ओपन करता हूँ अब फिर मैं यहां से यह प्रिंट स्क्रीन लेता हूँ और यहां से कंट्रॉल वी से पेस्ट करता हूँ यह देखें यही सक्रीन शाट यहां पे पेस्ट हो चुका है तो यह दो मैथड मैने आपको बताएं कि आप लैपटाप से कैसे प्रिंट सक्रीन आप ले सकते हैं तो इस तरीके यह दो दानू मैथड से आप प्रिंट सक्रीन एजिली ले सकते हैं और उसको जिस भी अपनी मर्जी के फार्मेट में, PNG में, GIF में या JPG में उसको सेफ कर सकते हैं अगर वीडियो का कोई पार्ट आपकी समझ में नहीं आया तो वीडियो के नीचे कॉमेट सेक्शन में अपनी प्राबलम हमसे शेयर करें आपको कम्प्लीट उसमें आपके कॉमेंट का रिपलाई आपको दे दिया जाएगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और दवाओं में याद रखें थेंक यू, अला हाफीज